अब स्विगी और जोमैटो से खाना ऑर्डर करना 60 प्रतिशत महँगा हो जाएगा। जी हाँ, अगर आप स्विगी और जोमैटो से खाना ऑर्डर करते हैं तो आपको 10 से लेकर 60 प्रतिशत तक एक्स्ट्रा कीमत चुकानी पड़ेगी। इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन जेफरीन के सर्वे के अनुसार ये नया रिपोर्ट सामने आया है, जहाँ पूरे देश भर के आठ बड़े शहरों में जब 80 रेस्टोरेंट्स के सर्वे किए गए तो ये बात सामने आई कि अब फूड डिलीवरी ऐप से खाना ऑर्डर करना ज़्यादा महँगा हो जाएगा। अब नमस्कार, मैं नेहा चौधरी, कैमरा पर्सन विशाल के साथ, और आप देख रहे हैं जनता जंक्शन। जेफरीन के रिपोर्ट के मुताबिक फूड डिलीवरी करने वाली ऐप की कमीशन और उसके प्रचार में ज़्यादा पैसे लगने की वजह से रेस्टोरेंट के फूड डिलीवरी ऐप और रेस्टोरेंट में दिए जाने वाले मेन्यू के रेट में काफ़ी बड़ा अंतर होगा। यानी कि अगर आप कोई डिश रेस्टोरेंट में बैठकर खाते हैं और इसकी कीमत सौ रुपये होती है, तो वहीं अगर आप फूड डिलीवरी स्विगी या फिर जोमैटो से ऑर्डर करेंगे तो वही डिश आपको 100 से 110 रुपया और 160 रुपया ज़्यादा मिलेगा। यानी कि अगर आप कोई फूड रेस्टोरेंट में बैठकर कम कीमत में कोई डिश खाते हैं तो वही फूड अगर आप फूड डिलीवरी ऐप से ऑर्डर करेंगे तो उसमें कमीशन चार्ज और कई तमाम तरह के चार्ज को जोड़कर डिश की वास्तविक कीमत से साठ रुपया ज़्यादा लिए जाते हैं। लेकिन अब ये कीमत कई गुना ज़्यादा बढ़ने वाली है और इसके तीन प्रमुख कारण हैं। रेस्टोरेंट में जिस फूड को आप खाते हैं वही फूड अगर आप फूड डिलीवरी ऐप से ऑर्डर करेंगे तो उसमें फूड की पैकिंग, उसका प्रचार और फूड ऐप का कमीशन चार्ज लगाकर इसकी कीमत बढ़ जाती है। जेफरीन के सर्वे में ये बात सामने आई है कि देश में जितने भी रेस्टोरेंट हैं उनमें से लगभग आधे रेस्टोरेंट पैकिंग शुल्क लगाते हैं, जो कि बिल का चार से लेकर पाँच प्रतिशत होता है। यानी कि स्विगी और जोमैटो से जब भी आप खाना ऑर्डर करते हैं तो इसमें चार से लेकर पाँच प्रतिशत आपके खाने की पैकिंग का चार्ज जुड़ा होता है। इसके साथ साथ फूड डिलीवरी चार्ज भी लगभग तेरह प्रतिशत होता है, यानी कि फूड डिलीवरी ऐप आपके घर तक खाना पहुंचाने के लिए तेरह प्रतिशत का कमीशन लेती है। इसके साथ साथ सारे ऐप का भी अपना अलग अलग कमीशन चार्ज होता है, यानी कि जोमैटो, स्विगी, इन सभी फूड डिलीवरी ऐप का अपना अपना अलग अलग कमीशन चार्ज होता है, जो कि ग्राहक से ही वसूल किए जाते हैं। यानी कि कुल मिलाकर जब आप खाना फूड डिलीवरी ऐप से ऑर्डर करते हैं तो आपको फूड की पैकिंग, इसका प्रचार और कमीशन चार्ज मिलाकर देना पड़ता है। जेफरीन ने देश के आठ प्रमुख शहरों में अस्सी रेस्टोरेंट का सर्वेक्षण किया और खाने की ऑनलाइन और ऑफलाइन कीमतों की तुलना की, तो इसमें ऑर्गेनाइजेशन ने ये पता लगाया कि 120 से 2800 रुपये तक के 240 ऑर्डर बनाए, जिन्हें अलग-अलग संस्थानों से ऑर्डर किया गया। सर्वेक्षण में 80 रेस्टोरेंट में डिश की कीमतों में ऑनलाइन और ऑफलाइन में काफ़ी बड़ा अंतर नजर आया है।
डिलीवरी ऐप पर ऑफर के बावजूद खाने की कीमत में ऑनलाइन और ऑफलाइन में लगभग 17 से 18 प्रतिशत का अंतर होता है। सर्वे में जब बहुत सारी दुकान में जाकर पूछताछ की गई तो उन्होंने बताया कि हमारे पास जब भी किसी ऐप के माध्यम से बुकिंग आती है तो हमें दुकान की दर से अधिक कीमत पर बेचना पड़ता है, क्योंकि जिस ऐप से आप ऑर्डर करते हैं उस ऐप को हमें कमीशन देना पड़ता है। अगर किसी डिश की कीमत दो सौ रुपये है तो हमें उस ऐप पर 240 या फिर 250 रुपये में उसे बेचना होता है। और इसके साथ साथ खाना ग्राहक तक पहुंचने में कई सारे एडिशनल चार्ज भी जोड़े जाते हैं। और अब महंगाई को देखते हुए इन सभी चार्ज में 10 से लेकर 60 प्रतिशत तक की बढ़ोतरी हो गई है। इस वजह से पहले के मुताबिक अब फूड डिलीवरी ऐप से खाना लेना महंगा हो जाएगा। बाकी आप इसको लेकर क्या सोचते हैं कमेंट बॉक्स में बताइएगा। आगे की खबरों के लिए जनता जंक्शन देखते रहिए। धन्यवाद।